Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 26th of November 2023. तो गाइस आज है तारीख 26 नवंबर 2023 और है संडे। देखेंगे आज के the Hindu complete newspaper को। कंप्लीट न्यूज़पेपर को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इस लेक्चर का PDF चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, then उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education UPSC। As you can see guys, आपको ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर डेली बेसिस पर लेक्चर का PDF मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का PDF मिल जाता है और डेली बेसिस पे बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी को मैप में जाकर देखना है सुंदरबंस टाइगर रिजर्व को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड। इसको अच्छे से मैप में देखना, then उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2017 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पे हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है दोस्तों, यहाँ पे एक प्रोजेक्ट है एलिसा प्रोजेक्ट। एलिसा की अपना आप में एक फुल फॉर्म है, क्या है वो? Evolved laser interferometer space antenna. तो ये जो एलिसा प्रोजेक्ट है इसका मेन पर्पस क्या है ये आपने बताना है। ऑप्शन नंबर ए न्यूट्रिनोस को डिटेक्ट करना, या option number B gravitational waves को डिटेक्ट करना, या ऑप्शन नंबर सी जो मिसाइल डिफेंस सिस्टम होता है उसकी इफेक्टिवनेस को डिटेक्ट करना, या ऑप्शन नंबर डी जो सोलर फ्लेयर्स होते हैं उनका इफेक्ट हमारे कम्युनिकेशन सिस्टम पर क्या पड़ा है उसका स्टडी करना। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या है सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पे बोलता हूँ। बाय the way इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभ आरंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पर बात की जा रही है ई सिम टेक्नोलॉजी के बारे में। ये टेक्नोलॉजी लगातार न्यूज़ में बनी हुई है पिछले 2 दिनों से। आपने कहीं ना कहीं इसके बारे में सुना होगा, काफ़ी लोगों को इसके बारे में पता होगा, लेकिन काफ़ी लोग ऐसे भी होंगे जिनको इसके बारे में नहीं पता होगा। तो हर एक चीज़ को यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। पहले मैं आपको सोर्सेज दिखा देता हूँ कि आखिरकार हम इस आर्टिकल की चर्चा क्यों कर रहे हैं। क्योंकि दोस्तों चाहे वो इंडियन एक्सप्रेस हो, लाइवमेंट हो, इंडिया टुडे हो, हर जगह पर डिस्कशन हो रहा है। क्या बात की जा रही है, एयरटेल के जो CEO हैं वो चाहते हैं कि जो एयरटेल के जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं वो लोग ई सिम टेक्नोलॉजी का यूज़ करें। तो ये ई सिम टेक्नोलॉजी क्या है, इसके प्रोज और कॉन्स यानी इसके फ़ायदे और नुकसान क्या है, वो भी हम लोग यहाँ पर समझने की कोशिश करेंगे। तो ये न्यूज़ आपको तो समझ में आ चुकी है, लेकिन आपको ही पता है जो न्यूज़ है कुछ खास ऐसी इंपॉर्टेंट नहीं है जो आपको एग्जाम में हेल्प करेगी। एग्जाम में जो आपको हेल्प करेगा वो इसका बैकग्राउंड डेटा यानी कि ई सिम टेक्नोलॉजी है क्या, काम कैसे करती है, वाकई में इसके फ़ायदे क्या है, नुकसान क्या है, ये आपको प्रीलिम्स, मेंस और साथ ही साथ में इंटरव्यू के पर्सपेक्टिव से तीनों में ही हेल्प कर सकता है।
समझ गए? चलो अब बात करते हैं यहाँ पर इस टेक्नोलॉजी के बारे में। क्या ये कोई नई टेक्नोलॉजी आई है? ऐसा नहीं है, ये टेक्नोलॉजी दसों साल पुरानी है। इवन यहाँ पर दोस्तों ई सिम को सबसे पहली बार एस्टेब्लिश किया गया था 2012 में। ये क्या है? ये एक प्रकार का एम्बेडेड सिम है जो कि परमानेंटली यहाँ पे आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर में इंस्टॉल कर दिया जाएगा। फॉर एग्जांपल, अभी जैसे आप लोग मोबाइल फ़ोन को परचेस करते हो तो क्या उसके साथ में सिम मिलता है? नहीं मिलता। आप केवल मोबाइल फ़ोन लेकर आते हो, फिर जाकर किसी टेलीकॉम कंपनी से उस सिम को परचेस करते हो और उस सिम कार्ड को अपने मोबाइल फ़ोन में लगाकर जो अपना पूरा प्रोसेस है वो स्टार्ट करते हो। ठीक है, ऐसा सभी के साथ में होता है। लेकिन आजकल क्या हो रहा है दोस्तों, ई सिम टेक्नोलॉजी में आपको कोई नया सिम खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ऐसे यहाँ पर ये जो सिम है ना, ये कार्ड ऑलरेडी मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल्ड हुए हुए आएंगे, ऑलरेडी यहाँ पर लगे हुए आएंगे। तो ये रियल रहेगा कि आप जब मोबाइल फ़ोन परचेस करने जाओगे तो उसमें जो सिम वाली फैसिलिटी है वो ऑलरेडी इंस्टॉल्ड होगी। ठीक है, तो जैसे हमारे पुराने वाले सिम हुआ करते थे, ट्रेडिशनल सिम कार्ड्स हुआ करते थे, बिल्कुल सेम काम वैसे ही रहेगा। ई सिम भी बिल्कुल वही काम करेगा, बट ई सिम क्या होगा, ये हमारे फ़ोन के अंदरूनी हिस्सा होगा, इंटरनल ऑर्गन का एक हिस्सा होगा। जबकि यहाँ पर जो हम लोग एक फिजिकल सिम लेते थे तो अलग से उसको लगा देते, आपको पता होगा। बट वो जो ट्रेडिशनल सिम कार्ड है दोस्तों वो पुराना हो चुका है मेथड, और उस मेथड को अब धीरे धीरे रिप्लेस किया जा रहा है ई सिम के माध्यम से। क्लियर हो गया दोस्तों? आपको बता दूं कि अभी कुछ मोबाइल फ़ोन कंपनीज हैं जो कि ऑलरेडी ये टेक्नोलॉजी देना स्टार्ट कर चुकी हैं, और कुछ कंपनीज़ हैं जो कि यहाँ पर अभी तक इस टेक्नोलॉजी पर पहुँची नहीं है। फॉर एग्जांपल, मार्केट में आपको कई सारे स्मार्टफोन्स देखने को मिल जाएंगे, जो आईफोन XS था, XS Max है, XR है, प्लस यहाँ पे अभी आईफोन 15 जो नया लेटेस्ट लॉन्च हुआ है। ठीक है, इन सब के अंदर में ई सिम की टेक्नोलॉजी ऑलरेडी प्रेजेंट है। गूगल पिक्सल 3 हो गया, ये सब प्रीमियम डिवाइसेस है दोस्तों, ये ई सिम को सपोर्ट करते हैं। और अभी आपको पता होगा आईफोन 15 का क्या चक्कर हुआ था यूएस के अंदर में, यानी कि अमेरिका में जो है ना, केवल यूएस के लिए तो उसको ई सिम के कैटेगरी में रखा गया, यानी कि अमेरिका में आपको ई सिम ही यूज़ करना पड़ेगा। लेकिन जो बाकी कंट्रीज़ के अंदर में उस आईफोन को लॉन्च किया गया है उसमें ई सिम के साथ साथ फिजिकल सिम दोनों का ही कॉन्सेप्ट दिया गया है। यानी कि चाहो तो आप इस तरीके से सिम कार्ड परचेज करके उसको लगा सकते हो, या मर्जी है तो आप ई सिम वाला जो टेक्नोलॉजी है वो यूज़ कर सकते हो। समझ गए? तो कहने का मतलब यहाँ पर आप लोग सोच रहे होंगे कि मतलब रिचार्ज वगैरह करने की दिक्कत ख़त्म, अब तो यहाँ पर ई सिम आएगा मोबाइल फ़ोन में, आराम से यहाँ पे हम करते रहेंगे काम अपना। ऐसा नहीं होने वाला। जो सिम यहाँ पे आपको मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल करके दिया जाएगा ना, वो तो मिलेगा आपको, लेकिन उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, जैसे आप पहले एयरटेल, वोडाफोन इस तरीके के अलग अलग कंपनीज़ के पास में जाके जो भी आपकी पसंदीदा कंपनी हो उससे आप पहले सिम परचेज़ करते थे, वो नहीं करना पड़ेगा। अब आपको सीधा उनका सब्सक्रिप्शन लेना होगा, आपके उनके नेटवर्क का सब्सक्रिप्शन लेना होगा। जैसा आप प्लान लेते हो ना वैसे लेना होगा। तो यानी कि सिम तो आपके अंदर फ़ोन में इंस्टॉल है, लेकिन आपको सर्विसेज लेनी होगी यहाँ पर एयरटेल की, जिसकी मर्जी आप ले सकते हो, या फिर आप कह सकते हो वोडाफोन की, है ना, मतलब इनकी जो सर्विसेज है वो ली जाएंगी।
क्लियर हो गया? तो ई सिम का ऐसा ही मतलब नहीं है कि यार मतलब लोग कंफ्यूज जाएंगे यार कि मोबाइल फ़ोन में अरे वोडाफोन का लगा रहेगा सिम या फिर एयरटेल का लगा रहेगा, किसका सिम लग के आएगा, है ना, ऐसा कुछ नहीं है। वो बस खाली यहाँ पर एक न्यूट्रल सिम रहेगा, उसके बेसिस पर आपने क्या करना पड़ेगा, आपने सब्सक्रिप्शन लेना है। जो भी आपकी मनपसंदीदा टेलीकॉम कंपनी होगी, चाहे एयरटेल हो, चाहे वोडाफोन हो, चाहे आइडिया हो, कोई भी हो, तो उसके हिसाब से आप अपना सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। इतना जो पूरा मैटर है ई सिम को लेकर वो न्यूज़ में चलता रहा। अब दोस्तों यहाँ पे इसमें कुछ अच्छाई भी है। ई सिम टेक्नोलॉजी के एडवांटेजेस क्या हो सकते हैं? पहला, सिक्योरिटी, जो कि सही बात भी है। दोस्तों ई सिम आपके मोबाइल फ़ोन को, जब मोबाइल फ़ोन चोरी हो जाता है तो सबसे पहले चोर क्या करता है, वो यहाँ पे आपका सिम निकाल कर फेंकेगा, क्योंकि सिम लगा रहेगा तो आपके मोबाइल फ़ोन को ट्रैक किया जा सकता है। तो ये जो ई सिम है ये आपके मोबाइल फ़ोन को एक सिक्योरिटी दे सकता है, ठीक है, क्योंकि अब वहाँ पर वो जो चोर है वो उस सिम को निकाल नहीं पाएगा क्योंकि वो इंटरनली फिट है, समझ गए, या किसी दूसरे डिवाइस में नहीं लगा पाएगा। तो इससे यहाँ पर एक जो सिक्योरिटी है वो यहाँ पे सभी लोगों की मेंटेन हो जाती है, यानी सिम लगा रहेगा तो आपके मोबाइल फ़ोन को आराम से ट्रैक किया जा सकता है। दूसरा एडवांटेज यहाँ पर क्या है, one less opening on your mobile phone. अब यहाँ पर इसको कह सकते हो आप, इतना खास एडवांटेज ये है भी नहीं। मतलब क्या है, अब जैसे आप सिम लगाते हो मोबाइल फ़ोन में तो आजकल क्या होता है, एक स्लॉट आता है साइड में, है ना, पिन लगाकर आप उस स्लॉट को बाहर निकालते हो, उसमें सिम इंसर्ट करने के बाद में फिर उस स्लॉट को वापस से मोबाइल फ़ोन में डालते हो, तो एक छोटी सी जगह खोल दी जाती है मोबाइल फ़ोन में, ठीक है। अब अलग से हम फिजिकल सिम ऐड करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है उसमें ऐड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि जब ई सिम आएगा तो वो जो स्लॉट है उसकी जगह जो मोबाइल फ़ोन में खुल जाती है ना, वो बंद रहेगी हमेशा हमेशा के लिए। तो ऐसे यहाँ पर ज़्यादा ओपनिंग्स करने की ज़रूरत नहीं होगी। ऑलरेडी यहाँ पर चार्जिंग पॉइंट होता है, बाकी सारे पॉइंट्स होते हैं, वो ओपनिंग्स हैं, ठीक है, तो उनमें धूल मिट्टी डस्ट वगैरह घुसता रहता है। तो इससे अच्छा यहाँ पर यह है कि जो ये ई सिम वाला टेक्नोलॉजी है ये कहीं ना कहीं एक ओपनिंग को बंद कर देगा, ज़रूरत ही नहीं होगी कि सिम के लिए भाई ये रास्ता खोला जाए फ़ोन में, तो इससे यहाँ पर डस्ट वगैरह कम घुसेगी, ऐसा बोला जा रहा है। कोई एक खास एडवांटेज भी नहीं, क्योंकि आजकल लोग कवर यूज़ कर लेते हैं तो इसका कोई इतना इंपैक्ट पड़ता नहीं है, ठीक है, लेकिन फिर भी इसको एडवांटेज के तौर पर देखा जा रहा है। अब दोस्तों यहाँ पर इसके अपने आप में कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं, क्योंकि ये फ़ायदे हैं तो ऑब्वियस सी बात है नुकसान भी होंगे। डिसएडवांटेज क्या है? सबसे पहला इमरजेंसी, और जो कि यहाँ पर सही भी है। आपका मोबाइल फ़ोन मान लो काम करना बंद कर जाए, आप ई सिम यूज़ कर रहे हो, काफ़ी लोग यूज़ कर भी रहे होंगे जो ये वीडियो देख रहे हैं, काफ़ी सब्सक्राइबर्स यूज़ करते भी होंगे ई सिम। तो अगर यहाँ पे मान लो आपका मोबाइल फ़ोन काम करना बंद कर जाए, या बैटरी ख़त्म हो जाए, या मोबाइल फ़ोन कहीं पर गिर जाए, ठीक है, या स्क्रीन क्रैक हो जाए, तो आपका कम्युनिकेशन टूट सकता है। क्यों? क्योंकि आपका ई सिम जो है उसमें लगा हुआ है, मोबाइल फ़ोन में ऑटोमेटिकली इंस्टॉल है, आप उसको निकाल नहीं सकते, समझ गए। जबकि ट्रेडिशनल सिम क्या था भाई, आपका मोबाइल फ़ोन ख़राब हुआ, आपके पास में कोई सुविधा नहीं बन रही है, आपको कॉल करनी है, अर्जेंट कॉल करनी है, तो अपना सिम निकाल कर दूसरे फ़ोन में डालकर अपनी सिम की सारी सर्विसेज यूज़ कर सकते थे, समझ गए। बट ऐसा सिचुएशन अभी ई सिम में नहीं देखने को मिलेगा।
और दूसरा इसका डिसएडवांटेज क्या है, unusable in countries with no eSIM support. अभी जो एडवांस कंट्रीज़ हैं दोस्तों वो तो यहाँ पर ई सिम सपोर्ट दे रही हैं। यूएस के अंदर में अभी कुछ मोबाइल फ़ोन्स आ चुके हैं जो केवल और केवल ई सिम के ऊपर डिपेंडेंट है। मैं आपको एग्जांपल दे रहा था ना आईफोन 15 का, इवन आईफोन 14 में भी जो यूएस वाला वर्जन है, स्पेशली अमेरिका वाला वर्जन जो है वो केवल और केवल ई सिम पे ही चलता है, उनको ई सिम वाली ही फैसिलिटीज़ यूज़ करनी होगी। लेकिन ये आईफोन जो यहाँ पे दुनिया भर की बाकी सारी कंट्रीज़ के अंदर में अपने मोबाइल फ़ोन जो बेच रहे हैं ना, उसमें ई सिम के साथ साथ फिजिकल सिम की फैसिलिटी भी दी गई है, ठीक है। लेकिन पता है प्रॉब्लम क्या है, ये जो ई सिम वाले फ़ोन्स हैं इसको आप उस देश में यूज़ नहीं कर सकते जहाँ पर टेलीकॉम ऑपरेटर्स इसको सपोर्ट नहीं कर रहे, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है टेलीकॉम ऑपरेटर का सपोर्ट करना ज़रूरी है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर जो एयरटेल के सीईओ हैं, एयरटेल या टेलीकॉम कंपनी जो है ये तो सपोर्ट कर रहे हैं, तो कह रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे सब्सक्राइबर्स ई सिम का यूज़ करें, इसके बेनिफिट्स हैं, समझ गए। लेकिन काफ़ी टेलीकॉम ऑपरेटर्स होते हैं कि यार नहीं इसका यूज़ नहीं करना, इससे यहाँ पर हमारा थोड़ा लॉस होगा, ये होगा वो होगा, है ना। तो उसके बेसिस पर ऑब्वियस सी बात है फिर ई सिम का कोई यूज़ नहीं रहेगा, क्योंकि मेन चीज़ टेलीकॉम ऑपरेटर की ज़रूरत आपको अब भी और तब भी रहेगी, चाहे आप फिजिकल सिम परचेज़ करो चाहे ई सिम यूज़ करो, क्योंकि सब्सक्रिप्शन आपको उन्हीं का लेना है, ठीक है। फिर उसके बाद में यहाँ पर मतलब नेटवर्क वगैरह सब उनसे ही परचेज़ करना है ताकि आपको मोबाइल फ़ोन में वो मिल सकें। और दोस्तों दुनिया भर में जो ई सिम का मार्केट है वो अभी 2023 में 978.3 मिलियन यूएस डॉलर्स का पहुंच चुका है, यानी मार्केट ग्रो कर रहा है। 2018 में पता है ये मार्केट कितने रुपए तक का पहुंच गया था? ये पहुंच गया था 253.8 मिलियन यूएस डॉलर्स के आसपास का। तो यानी कि पिछले कुछ सालों के कंपैरिजन मार्केट ग्रो किया है, लेकिन जिस लेवल का ग्रोथ होना चाहिए था वैसा ग्रोथ नहीं है, ग्रोथ बहुत स्लो है। लोग धीरे धीरे यहाँ पर इसको अडॉप्ट कर रहे हैं क्योंकि अभी इसके बारे में ज़्यादा कोई अवेयरनेस भी नहीं है, ठीक है। काफ़ी लोगों को नया नया पता चल रहा है ई सिम क्या है, समझ गए। अभी क्या हो रहा है ना, जो स्मार्ट वॉचेस आ रही हैं, फिर धीरे धीरे स्मार्ट वॉचेस के अंदर भी ई सिम की टेक्नोलॉजी यहाँ पर यूज़ करने के लिए जो कॉन्सेप्ट्स है वो भी लाए जा रहे हैं। फॉर एग्जांपल एयरटेल, रिलायंस जियो, इन दोनों ने ऑलरेडी एप्पल के साथ में पार्टनरशिप कर ली है कि हम क्या करेंगे, ई सिम वाली एप्पल वॉचेस बेचना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। यानी कि ई सिम लगा रहेगा उस वॉच के अंदर में और फिर उसके बाद में ये एयरटेल या रिलायंस जियो की सर्विसेज वहाँ पे यूज़ की जाएंगी, तो आप सीधा अपने मोबाइल सॉरी जो एप्पल की वॉच है उससे भी यहाँ पर इस तरह का जो सिम के फैसिलिटीज़ है वो यूज़ कर सकते हो, समझ गए। I hope आपको ये जो क्लैरिटी है वो पूरी तरह से मिल चुकी है, एग्जैक्टली ई सिम क्या होता है, क्या इसके फ़ायदे नुकसान हो सकते हैं। आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगला आर्टिकल अगेन इंपॉर्टेंट है, specially for the GS paper number 3 defence and security. क्या बात की जा रही है? Army finalises ammunition requirement for 10 years, banks on indigenisation manufacturing. क्या है मैटर, मैं आपको समझाता हूँ। दोस्तों जब बात करते हैं हम लोग डिफेंस आइटम्स की, यानी कि वेपन्स की अलग अलग, फॉर एग्जांपल इसमें हमारे टैंकर हो गए, मिसाइल हो गए, ये सारे के सारे यहाँ पर हमारे डिफेंस आइटम्स हैं। इसमें आइटम्स कुछ स्मॉल यानी कि छोटे आइटम्स भी होते हैं और कुछ यहाँ पे बहुत ज़्यादा बड़े आइटम्स भी होते हैं। अब क्या हो रहा है, आपको पता होगा पिछले कुछ सालों में इंडिया के अंदर में एक ग्रोथ मिली है in terms of defence import.
इंपोर्ट क्यों कह रहा हूँ मैं यहाँ पे, मैं आपको समझाता हूँ। देखो, भारत ने जो डिफेंस इंपोर्ट है वो पिछले कुछ सालों में तो बहुत किया। आज भी हम लोग बहुत सारे देशों से हथियारों को परचेज़ करते हैं, चाहे वो फ्रांस हुआ, चाहे वो जर्मनी हुआ, चाहे वो यूएस हुआ, चाहे वो रशिया हुआ, इनसे बहुत सारे वेपन्स, हथियार जो है हम परचेज़ करते हैं। लेकिन हमने पिछले कुछ सालों में एक अच्छी ग्रोथ ये भी देखी है कि इंडिया ने कहीं ना कहीं इस इम्पोर्ट को अपने देश में कम करना स्टार्ट कर दिया है। और ये जो वेपन आइटम हम परचेज़ किया करते थे अलग अलग देशों से, इसकी मैन्युफैक्चरिंग अपने देश में स्टार्ट कर दी है। हम कई सारे डिफेंस आइटम अपने कंट्री में खुद बना रहे हैं आजकल। कई सारे आइटम्स जो हम परचेज़ किया करते थे अलग अलग देशों से, उसको हमने पूरी तरह से बैन कर दिया कि हम उन देशों से परचेज़ नहीं करेंगे, अपने देश में खुद बनाएंगे, और वो मैन्युफैक्चरिंग हो भी रही है। इवन यहाँ पे भारत जब एक समय पर सबसे बड़ा इंपोर्टर हुआ करता था, तो आज के समय पर भारत एक्सपोर्टर बनता चले जा रहा है। हमने एक बहुत बड़ा टारगेट रखा है कि 2025 तक लगभग 5 बिलियन डॉलर्स, कितना, 5 बिलियन डॉलर्स का डिफेंस आइटम एक्सपोर्ट करें। एक्सपोर्ट करने का टारगेट हम लोगों ने रख रखा है दोस्तों। तो एक्सपोर्टिंग के मामले में इंडिया धीरे धीरे ग्रो कर रहा है। तो यहाँ पे जो आर्टिकल है वो ये बताता है कि पिछले कुछ समय पर बहुत बड़ी बड़ी प्रॉब्लम्स भी हमने देखी हैं दुनिया भर में। एक तो खुद यहाँ पे इंडिया चाइना के बीच में बॉर्डर को लेकर विवाद है, स्पेशली लद्दाख के अंदर स्टैंड ऑफ देखने को मिला, दोनों देशों की आर्मी आमने सामने खड़ी रही, ठीक है। फिर हमने यूक्रेन के अंदर में वॉर देखा, अभी हम यहाँ पर इसराइल और हमास का यहाँ पर ये पूरा का पूरा इशू देख रहे हैं। तो दोस्तों इन सब चीज़ों को देखते हुए हमको भी रिक्वायरमेंट है कि कम से कम एक बहुत अच्छे अमाउंट में जो वेपन्स हैं वो हमारे देश में स्टोर होके रखने चाहिए, ठीक है। तो हम इस पर काम कर रहे हैं, बहुत सारे हथियार हम अपने देश में खुद बना रहे हैं। यहाँ पर इवन बोला जा रहा है कि जो 85% के आसपास वेपन्स हैं या बॉम्ब्स हैं, इनकी जो रिक्वायरमेंट है वो हमने इंडिजनाइज कर दी है, हम खुद से यहाँ पर उनको डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं। इवन यहाँ पर 30 वेरिएंट्स, यानी कि जो 30 अलग अलग वेरिएंट्स हैं वेपन्स के, इन 30 वेरिएंट्स से भी ज़्यादा वेरिएंट्स हम अपने देश में खुद बना रहे हैं और इसके पीछे कई हज़ारों करोड़ रुपए लग रहे हैं और वो काम अभी अंडरवे में है, यानी कि वो चल रहा है अभी। तो धीरे धीरे नो डाउट इंडिया के अंदर में इंडिजनाइजेशन इंक्रीज़ हुआ है, स्पेशली वेपन सिस्टम के अंदर में मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटीज़ भारत की इंक्रीज़ हुई हैं, क्योंकि हमारा मेन मकसद और पहला स्टेप यही था कि हम सारे के सारे जो आइटम्स अलग अलग देशों से परचेस कर रहे हैं उसको इम्पोर्ट करना बंद करें और इम्पोर्ट ना करके हम उसको अपने कंट्री में डेवलप करें, अपने कंट्री में यहाँ पर बनाएं। और उसके लिए यहाँ पर ये सारे अच्छे कदम उठाए गए और आने वाले समय पर भी कई हज़ारों करोड़ रुपए खर्च करने के बाद में अलग अलग प्रकार के वेपन्स हम अपने देश में बनाने वाले हैं, ठीक है, जो कि इंडिया को सीधा सीधा हेल्प करेगा, भारत की इस डिफेंस इंडस्ट्री को हेल्प करेगा। जहाँ पर हम पहले इंपोर्ट क्या करते थे, आज के समय पर हम यहाँ पर एक्सपोर्ट भी बहुत अच्छे खासे मात्रा में कर रहे हैं। अलग अलग कंट्रीज़ जो हैं वो इंटरेस्टेड हैं भारत के अलग अलग वेपन्स को परचेज़ करने में।
ठीक है, ये यहाँ पर हमको देखने को मिला। अब ये सारी चीज़ें हो पाई हैं कब? जैसे देखो जो हमारी आर्म फोर्सेस हैं उन्होंने यहाँ पर बड़े बड़े प्रोक्योरमेंट भी करे, बड़े बड़े हथियारों को परचेस करके रखा भी, स्टॉक करके रखना भी ज़रूरी है। और ये स्टॉक करके रखने की जो आदत है ये हमारी पड़ी है कब से? जब पहली बार आपको पता होगा उरी टेरर अटैक हुआ था 2016 में, तो पहला स्टॉक हमने तब जमा करके रखा। फिर 2019 के अंदर जो बालाकोट एयर स्ट्राइक हुई उसके बाद स्टॉक जमा करके रखा। 2020 में यहाँ पर चाइना और लद्दाख के बीच में जो डिस्प्यूट हुआ उसके बाद स्टॉक करके जमा करना स्टार्ट किया हमने। और अभी फिर से हम लोग देख पा रहे हैं दुनिया भर में कई सारे डिस्प्यूट्स हैं, इसके बेसिस पे हमारे पास में वेपन्स का एक अच्छा खासा स्टॉक होना चाहिए कि अगर कोई यहाँ पर परेशानी आती भी है तो हम उसको आराम से टैकल कर सकें। I hope आपको यहाँ पर ये जो पूरा का पूरा आर्टिकल है बढ़िया से क्लियर हो चुका है। तो इस आर्टिकल में कुछ ऐसा खास इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए नहीं है, लेकिन अब एग्जाम के लिए जो मैं आपको बताने वाला हूँ थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ तो हम बात कर रहे हैं इंपोर्ट एक्सपोर्ट दोनों की, लेकिन अब मैं आपको बताता हूँ कि भारत का एक्सपोर्ट पिछले कुछ समय पर कितनी तेज़ी से इंक्रीज़ हुआ है, कितनी ज़्यादा हम लोगों ने यहाँ पर पिछले कुछ समय पर एक बढ़िया ग्रोथ देखी है, वो जानना हमारे लिए थोड़ा ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पर एक स्पेशल डेटा है जिसका आप एक सीधा सीधा यूज़ भी कर सकते हो क्योंकि एक ऑफिशियल डेटा है, जहाँ पे बोला जा रहा है सरकार का एक बहुत बड़ा शिफ्ट हुआ है। इंडिया जहाँ पे एक नेट इंपोर्टर कहलाया जाता था, आज वो यहाँ पर नेट एक्सपोर्टर की तरफ देख रहा है। पिछले कुछ सालों में हमारा डिफेंस सेक्टर की साइड से जो एक्सपोर्ट है उसमें एक बहुत बड़ा जंप देखने को मिला। भारत का जो डिफेंस एक्सपोर्ट है दोस्तों, अगर डिफेंस एक्सपोर्ट देखोगे तो वो लगभग 2021-22 के अंदर में 1.6 बिलियन US dollars का था, और अभी यहाँ पर ये जो है आगे और ज़्यादा इंक्रीज़ होने वाला है। और 2023 में दोस्तों यहाँ पर ये एक्सपोर्ट लगभग 2.2 बिलियन डॉलर्स को क्रॉस कर जाएगा, और हमारा टारगेट है कि 2025 तक हम इस एक्सपोर्ट को 5 बिलियन डॉलर तक पहुँचा दें, समझ गए। और इस पूरे के पूरे यहाँ पर एफर्ट के अंदर में सबसे ज़्यादा अच्छी चीज़ आपको ये देखने को मिलेगी, हम लोगों ने कई सारे प्रकार के जो मिसाइल्स हैं, अभी ब्रह्मोस मिसाइल भी एक्सपोर्ट किए हैं, प्लस कई सारे प्रकार के जो हैवी वेपन्स हैं वो हमने एक्सपोर्ट करने स्टार्ट कर दिए अलग अलग कंट्रीज़ को। प्लस कई सारी कंट्रीज़ खुद भी यहाँ पर अपनी दिलचस्पी, अपना इंटरेस्ट दिखा रही हैं भारत के अलग अलग वेपन सिस्टम के अंदर में। तो भारत का जो डिफेंस एक्सपोर्ट है इसका पूरी की पूरी स्थिति क्या है ज़रा ये भी डिस्कस कर लेते हैं। इंडिया का जो डिफेंस एक्सपोर्ट स्टेटस आप देखोगे तो पिछले कुछ सालों में तेज़ी से इंप्रूव हुआ है, सबने यहाँ पर इसके बारे में जान लिया है। जो हमारा देश है वो एक लीडिंग एक्सपोर्टर की तरह एमर्ज हो रहा है। हम अपने पड़ोसियों देशों को प्लस हमारी फ्रेंडली कंट्रीज़ है उनको ये वेपन्स बेच रहे हैं। इंडिया का डिफेंस एक्सपोर्ट 2021-22 में दोस्तों 13,000 करोड़ रुपए का था, ये सबसे ज़्यादा हाईएस्ट था ऐसा बोला जा रहा है, जिसमें प्राइवेट सेक्टर का सबसे बड़ा रोल था। प्राइवेट सेक्टर से मैन्युफैक्चरिंग करवाने के बाद में हमने इसको एक्सपोर्ट किया है। भारत सबसे ज़्यादा अपने वेपन सिस्टम को एक्सपोर्ट किन किन देशों को कर रहा है तो आप देख पाओगे जैसे यहाँ पे मालदीव्स हो गया, श्रीलंका हो गया, Russia, France, Nepal, Mauritius, Sri Lanka, Israel, Egypt, UAE, Chile, ये सारी कंट्रीज़ आपको देखने को मिलेंगी। इनको हमने क्या क्या आइटम एक्सपोर्ट कर दिए हैं, कुछ यहाँ पे पर्सनल प्रोटेक्टिव आइटम्स हो गए, पेट्रोल वेसल हो गए, दस्तक मारने वाले जहाज़ हो गए, एवियोनिक्स हो गए। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों हमने इन कंट्रीज़ को बेची हैं और हमें ज़रूरत है कि हम यहाँ पर इसको, इस टारगेट को और ज़्यादा बड़ा करें। प्लस यहाँ पे हम इस तरीके की मैन्युफैक्चरिंग करते करते ये ज़्यादा से ज़्यादा कंट्रीज़ को अपने मार्केट के अंदर में या फिर अपना एक बहुत बड़ा कस्टमर बनाकर लेकर चलें।
बाकी 2025 का टारगेट क्या है वो ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। पता है प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है कि इंडिया इस टारगेट को आराम से अचीव कर सकता है, लेकिन दिक्कत क्या है, आपसे अगर पूछा जाए कि जब भारत इतनी तेज़ी से एक्सपोर्ट कर रहा है तो एक्सपोर्टिंग के मामले में हमारा जो टारगेट है वो अचीव क्यों नहीं हो पा रहा है अभी? रीज़न पता है क्या है? रीज़न यह है कि कई सारे देश ना इंडिया के अलग अलग वेपन्स में केवल दिलचस्पी दिखा रहे हैं, जिन्होंने ट्वीट कर दिया या ऑफिशियल स्टेटमेंट्स आ गए। For example Indonesia, Malaysia, Singapore, Vietnam, Egypt, South Africa, Brazil, इन्होंने यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाया ब्रह्मोस में, आकाश मिसाइल सिस्टम में, लेकिन भारत ने उनके इस दिलचस्पी को, इस इंटरेस्ट को बिजनेस में कन्वर्ट नहीं किया अभी तक, और उस बिजनेस को बिजनेस में कन्वर्ट करने में हम फेल हो गए हैं। अगर हम यहाँ पर उनके इस इंटरेस्ट को बिजनेस में कन्वर्ट कर देते, उनसे डील कर लेते, इन कंट्रीज़ को यहाँ पर ये सिस्टम्स बेच देते, तो ऑब्वियस सी बात है ये जो ग्रोथ है हमारी ये और बड़े लेवल पर हुई होती अभी तक, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। समझ गए? तो ये दोस्तों यहाँ पर एक बहुत बड़ा इशू है और यही बोला जाता है कि भारत के डिफेंस एक्सपोर्ट में कुछ चैलेंजेस है, कुछ चुनौतियाँ हैं जिससे हमें लड़ना होगा। सबसे पहली चुनौती क्या है? Lack of competitiveness. India के जो डिफेंस प्रोडक्ट्स हैं उसमें वो उसको कई कंट्रीज़ देखती हैं कि वो लोअर क्वालिटी के हैं क्योंकि वो कम पैसे में बने हैं, जबकि यहाँ पर जो बड़े बड़े एक्सपोर्टर्स हैं यूएस, रशिया, इसराइल, ये जाने जाते हैं डिफेंस आइटम्स के लिए, तो इनके बहुत हाई कॉस्ट के, हाई क्वालिटी के प्रोडक्ट्स होंगे, ऐसा यहाँ पे बोला जाता है। तो यहाँ पर ये जो इमेज है दोस्तों इसको इम्प्रूव करना होगा। दूसरा, यहाँ पे हमारा जो एक्सपोर्ट पोर्टफोलियो है वो थोड़ा लिमिटेड है, यानी अगर हम एक्सपोर्ट कर भी रहे हैं आज तो कुछ ही देशों को कर रहे हैं। हमें अपने इस मार्केट को और इंक्रीज़ करना होगा, हमें अपने कस्टमर्स की लिस्ट को और ज़्यादा इंक्रीज़ करना होगा, और इसको करने के लिए जो देश हमारे अलग अलग वेपन सिस्टम में दिलचस्पी दिखा रहे हैं उसको बिजनेस में कन्वर्ट करना होगा। समझ गए? तीसरा जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो है ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स। भारत का जो डिफेंस एक्सपोर्ट प्रोसेस है दोस्तों, यहाँ पे बहुत सारे आप कह सकते हो परेशानियों से गुजरना पड़ता है। ठीक है, ऐसा नहीं है कि बहुत आसानी से एक्सपोर्ट किया जाए, एक्सपोर्ट करने में बहुत सारी यहाँ पर दोस्तों तकलीफें, कॉम्प्लिकेशंस यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। फिर lack of clear policy, India की जो डिफेंस एक्सपोर्ट पॉलिसी वो प्रॉपरली डिफाइन भी नहीं है, काफ़ी कन्फ्यूजन है जिस चक्कर में हम यहाँ पर प्रॉपरली एक्सपोर्ट नहीं कर पा रहे हैं। Plus dependence on imports, Bharat भले ही अभी भी एक्सपोर्ट कर रहा हो लेकिन आप ये बात नहीं नकार सकते कि हम अभी थोड़ा इम्पोर्ट भी कर रहे हैं। अभी भी काफ़ी सारे आइटम्स जो हैं हम लोग अलग अलग देशों से परचेज़ कर रहे हैं, जिसके चक्कर में हमारी जो पोटेंशियल एक्सपोर्ट करने की वो थोड़ी सी लिमिटेड हो जाती है, कमज़ोर हो जाती है। और इसी पोटेंशियल को और आगे बढ़ाने के लिए इंडिया ने कई सारे स्टेप्स उठाए, अपने डिफेंस एक्सपोर्ट को इंक्रीज़ करने के लिए कई सारे स्टेप्स उठाए गए। जैसे यहाँ पर आप देख पाओगे इन स्टेप्स के नाम दिए गए हैं। पॉजिटिव इंडियनाइजेशन लिस्ट को लेकर आया गया, भाई इस लिस्ट में कुछ आइटम्स को ऐड करा गया, ये आइटम्स हम अलग देशों से परचेज नहीं करेंगे, केवल अपने देश में बनाएंगे, इस तरीके की ये लिस्ट थी। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे कुछ और काम किए गए, liberalisation of foreign direct investment FDI को खोल दिया गया, ठीक है, मिशन डिफेंस स्पेस को यहाँ पे लॉन्च किया गया, प्लस यहाँ पे कुछ इनोवेशंस फॉर डिफेंस एक्सीलेंस यहाँ पर ये लॉन्च किया गया जिसको आईडेक्स के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो दोस्तों इस तरीके के काफ़ी सारी जो फैसिलिटीज़ है वो इंडिया ने यहाँ पर स्टार्ट की हैं ताकि हम डिफेंस एक्सपोर्ट को इंक्रीज़ कर सकें। क्लियर हो गया? तो आर्टिकल के पीछे का बैकग्राउंड डेटा, ये दोनों कंपाइल करके डिस्कस करना है, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, अगर आप लोग हमारे पेड ग्रुप्स को ज्वाइन करना चाहते हो तो आपके पास में एक बढ़िया चांसेस को ज्वाइन करने का। इस पेड ग्रुप में आपको डेली करंट नोट्स के PDF वगैरह प्रोवाइड करवाए जाते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे अभी हमने दो आर्टिकल डिस्कस किए, डिफेंस एक्सपोर्ट वाला और ई-सिम वाला। अब दोनों आर्टिकल में आपको मैंने कुछ बैकग्राउंड डेटा दिया, जो नोट्स वगैरह हैं जो आप लिखो वगैरह हो गए है ना, कि भाई हम नोट्स कैसे बनाएं Newspaper में, है ना, ये परेशानी रहती है किसी को, तो ये सारी परेशानी आपकी दूर हो जाती है इस ग्रुप को ज्वाइन करने से। आपको सारा का सारा कंटेंट जो बैकग्राउंड डेटा है स्पेशली वो दोस्तों यहाँ पे एक रेडीमेड नोट्स के तौर पर प्रोवाइड करवा दिया जाता है, जिसको आप सीधा रीड करके यहाँ पर अपना काम खत्म कर सकते हो। आपको ज़्यादा टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, इसको लिखना विखना, यहाँ पर ये नोट डाउन करना। कब तक बनाओगे करंट के नोट्स, ठीक है, ज़िंदगी निकल जाएगी करंट के नोट्स बनाते बनाते, और लास्ट में साल में अंत में जब देखोगे तो आप यहाँ पर 3-4 किताबें भर चुके होंगे मोटी मोटी, या फिर रजिस्टर्स भर चुके होंगे, और फिर उसका कोई फ़ायदा होगा नहीं। तो इससे अच्छा यहाँ पर एक स्मार्ट वर्क किया जा सकता है। और दोस्तों यहाँ पर ये जो PDF आपको प्रोवाइड करवाया जाता है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में होते हैं, तो दोनों मीडियम के एस्पिरेंट्स इसके बेनिफिट्स को अवेल कर सकते हैं। और दूसरी चीज़ दोस्तों, ये PDF printable form में भी होती है, चाहो तो आप इसका प्रिंट आउट निकाल कर अपने टेबल पर रख के पढ़ सकते हो, या मर्जी है आपकी, आप अपने मोबाइल फ़ोन में भी पढ़ सकते हो। ठीक है, तो मोबाइल फ़ोन में पढ़ सकते हो तो प्रिंट आउट करवाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तो सारी फैसिलिटीज़ इसके अंदर में अवेलेबल है। और अच्छी बात यह है कि दोस्तों सारा कंटेंट इसमें सिक्योर है, डेट वाइज सिक्योर है। किसी भी तारीख का PDF अगर आपको चाहिए तो वहाँ पर आप उस तारीख का PDF download करके पढ़ सकते हो। कंटेंट सब कुछ यहाँ पर अवेलेबल है। और ऐसा नहीं आपने PDF download किया तो आप उसको डिलीट नहीं कर सकते या स्टोर करके रखना है मुझे, स्टोरेज की कोई परेशानी नहीं, आप आराम से PDF पढ़ लो, डिलीट कर दो, क्योंकि इस ग्रुप में आपको मल्टीपल ऑप्शंस मिलते हैं, आप कई बार डिलीट कर सकते हो, कई बार मतलब आप डाउनलोड कर सकते हो, उसमें कोई लिमिट नहीं है। ठीक है, इस ग्रुप को ज्वाइन करने का अमाउंट क्या है? Just 499 for the life time access. बहुत ही ज़्यादा मिनिमम अमाउंट रखा गया है, कह सकते हो लाइफ टाइम के लिए, जब तक आपका सिलेक्शन ना हो जाए तब तक आप 499 में इस ग्रुप को ज्वाइन करके रख सकते हो। आप इतना अमाउंट इधर उधर खर्च कर देते होंगे, लेकिन यहाँ पर इतना अमाउंट एक अच्छी जगह पर इन्वेस्ट करना भी ज़रूरी है। और इस ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए करना क्या है, व्हाट्सएप पर जाना है, यहाँ पर आपको एक नंबर दिया गया है 8534873368। इस नंबर पर मैसेज कर देना कि हाँ मैं इंटरेस्टेड हूँ, मुझे पेड ग्रुप ज्वाइन करना है। इस तरीके का कोई भी मैसेज कर देना, आपको वहाँ से रिप्लाई आएगा, आपको पेमेंट का प्रोसेस दिया जाएगा और पेमेंट के प्रोसेस से ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको डेमो वीडियो का लिंक भी मिलेगा। आप पूरे डेमो वीडियो को भी यहाँ पर चेक कर सकते हो कि मुझे एग्जैक्टली क्या फ़ायदे होंगे, और अपने आप को सेटिस्फाई करने के बाद में आप ये इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। समझ गए? चलो आगे आते हैं। बाकी दोस्तों मेक श्योर करना यार वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर देना। हमारा टारगेट होता है डेली बेसिस पे 5000 लाइक्स का, प्लीज़ आप इसको सपोर्ट कर सकते हो। और चाहो तो आप इंस्टाग्राम पे जाके वहाँ पे लिखोगे Deepak Yadav Education तो मेरा प्रोफाइल मिलेगा, जहाँ पे ऑलरेडी 14,000 के आसपास लोग जुड़ चुके हैं, आप भी जुड़ सकते हो। चलिए वापस से ट्रैक पर आते हैं और स्टार्ट करते हैं अपने थर्ड आर्टिकल को। यहाँ पर एक आर्टिकल आज के Newspaper में जहाँ पे बात की जा रही है court to examine if street art is covered under copyright rules. क्या है मैटर दोस्तों? आप लोगों ने देखा होगा कई बार अलग अलग गलियों में या रोड पे जाते होंगे तो रोड के किनारे दीवारों पर बड़ी बड़ी पेंटिंग्स बनी हुई होती हैं। ठीक है, तो उसी पेंटिंग को लेकर एक मुद्दा हो चुका है। क्या हुआ, मुंबई के अंदर में एक बड़ी बिल्डिंग के ऊपर में एक बड़ी सी पेंटिंग बनाई गई है।
ठीक है, एक बड़ा सा म्यूरल बनाया गया है। तो क्या हुआ, जो ये पेंटिंग है, ये पेंटिंग यहाँ पर एक कंपनी की है, एक कंपनी ने यहाँ पर इस पेंटिंग को तैयार किया है। लेकिन क्या होता है, दूसरी कंपनी यहाँ पे इसको एज अ एडवर्टीजमेंट यूज़ कर रही है। मैं आपको बता दूं, बात है इसी साल फरवरी की। इस साल फरवरी में एक इंश्योरेंस कंपनी है जिसका नाम है एको जनरल इंश्योरेंस। तो इन्होंने यहाँ पर अपना होर्डिंग पब्लिश किया और उसमें जो एडवर्टाइजमेंट किया इन्होंने, वहाँ पर एक फ़ोटोग्राफ इस्तेमाल किया है और वो फ़ोटोग्राफ दोस्तों एक मुराल, एक पेंटिंग का है, जिस पेंटिंग का नाम है ह्यूमैनिटी। तो दोस्तों यहाँ पर इस पेंटिंग का इन्होंने यहाँ पे क्या किया, एक फ़ोटो इस्तेमाल कर लिया और कंपनी यहाँ पे इस कैंपेन को प्रमोट कर रही है सभी जगह पर, सोशल मीडिया हैंडल्स पर, सभी जगह पर। क्या अब तो क्या हो गया, हुआ यहाँ पर ये कुछ दिनों बाद जो स्ट्रीट आर्ट इंडिया फाउंडेशन है, street art India foundation basically एक ऑर्गेनाइजेशन, एक संगठन है जो कि काम करता है यहाँ पर आर्ट प्रोजेक्ट्स को लेकर पब्लिक स्पेसेस में। तो दोस्तों यहाँ पर स्ट्रीट आर्ट इंडिया फाउंडेशन के साथ साथ एक मैक्सिकन पेंटर हैं, म्यूरलिस्ट हैं, इन दोनों ने मिलकर यहाँ पे ये बोला कि ये जो एको इंश्योरेंस कंपनी है, ये जो ह्यूमैनिटी का पोस्टर यूज़ कर रही है अपने होर्डिंग में, अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर, ये पोस्टर हमने बनाया है और ये हमारा पोस्टर है। तो हमारा पोस्टर अगर ये यूज़ कर रही है तो यहाँ पे कॉपीराइट वॉल्यूशंस हुआ और इस कंपनी को, यानी जिस कंपनी ने दोस्तों यहाँ पे पोस्टर इस्तेमाल करे हैं, इसको एक लीगल नोटिस दिया गया और कहा गया भैया आप अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से सभी जगह से ये हटा लो फोटो जो आप यूज़ कर रहे हो। एको कंपनी ने रेस्पॉन्ड किया और ये बोला कि भाई जो मुरल है इसका एडवर्टीजमेंट पे तो यूज़ किया है हमने, इससे कोई कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट नहीं होता है, इससे यहाँ पर कोई कॉपीराइट वॉल्यूशन नहीं हुआ, हम नहीं हटा रहे। तो ये बात दोस्तों यहाँ पर हो गई। अब क्या हुआ, ये जो स्ट्रीट आर्ट ये जो कंपनी है ये पहुँच गई कहाँ पे, कोर्ट के अंदर में, दिल्ली हाई कोर्ट में। अब दिल्ली हाई कोर्ट में मैटर पहुँचा है, दिल्ली हाई कोर्ट यहाँ पर ये डिसाइड करेगा कि आखिरकार ये जो स्ट्रीट आर्ट होते हैं, यानी अलग अलग यहाँ पर कह सकते हो पब्लिक प्लेसेस में जो आर्ट्स वगैरह बनी होती हैं, म्यूरल्स बने होते हैं, क्या इस पर कॉपीराइट प्रोटेक्शन हो सकता है या नहीं हो सकता, ये केस अभी सुनवाई होगी इसकी। तो सुनवाई होगी तो इस वजह से थोड़ा सा वेट करो, ज़्यादा यहाँ पर आपने डीपली जाने की ज़रूरत नहीं है, सुनवाई होने दो, उसके बाद जो भी इन्फॉर्मेशन आएगी वो मैं आपके साथ में डिस्कस करूँगा। ठीक है, क्लियर हो गया इतना मैटर कि एग्जैक्टली न्यूज़ में क्या है। तो हमें एग्जाम के लिए क्या पढ़ना है, एग्जाम के लिए आपको रियलिटी में पता होना चाहिए कॉपीराइट एक्ट है क्या, इसके अंदर क्या क्या चीज़ें दी गई हैं, कैसे काम करता है, ये ज़रूरी है। कॉपीराइट रूल्स होते क्या हैं, आओ मैं आपको इन नियमों के बारे में बताता हूँ, क्योंकि दो बार UPSC ने प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछा है। परसों वाले वीडियो मैंने एक एडिटोरियल डिस्कस किया था पेटेंट्स को लेकर, आपको याद होगा, और उस वाले एडिटोरियल में ही मैंने आपको ये दोनों क्वेश्चंस पढ़ाए थे, प्लस मेंस का क्वेश्चन भी दिया था। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मैं आपको बताऊं UPSC ने मेंस में भी सवाल पूछे हैं, प्लस प्रीलिम्स में भी सवाल पूछे हैं इस टॉपिक से रिलेटेड है। तो आगे भी आपसे यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो पूछे जा सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों जब हम लोग बात करते हैं कॉपीराइट की, तो इसको लेकर एक पूरा प्रॉपर कानून है जिसका नाम है कॉपीराइट एक्ट 1957। क्या होता है कॉपीराइट? कॉपीराइट दोस्तों एक लीगल राइट होता है, एक अधिकार होता है जो कि ओरिजिनल वर्क जो होता है ना उसको दिया जाता है। मतलब मैं आपको समझाता हूँ, जैसे आपने यहाँ पर कोई किताब लिखी, या आप में से कोई बहुत बढ़िया आर्टिस्ट होगा, कोई उसने ड्राइंग बनाई, या कोई बहुत अच्छा गाना गाता होगा, उसने कुछ नया अपना म्यूज़िक बनाया, ठीक है, कंप्यूटर प्रोग्राम बनाया, ये सारी चीज़ें बनाई। तो वो यहाँ पर उसने अपनी मेहनत से उसको तैयार किया है, अपना दिमाग लगा के उसको तैयार किया, एक नया इनोवेशन किया है। तो वो क्या करेगा, उसके ऊपर कॉपीराइट ले लेगा, उसके ऊपर कॉपीराइट ले लेगा। और कॉपीराइट लेने का मतलब यहाँ पर यह है कि भाई अब वो जो उस व्यक्ति ने अपना दिमाग लगा के सामान क्रिएट किया है ना, वो दूसरा कोई कॉपी नहीं कर सकता। कॉपी करेगा तो उसके खिलाफ लीगल एक्शन लिया जा सकता है। और कॉपी करना होगा तो यहाँ पे आपको कॉपीराइट होल्डर की परमिशन लेनी होगी, यानी कि जिसका अधिकार है कॉपीराइट का, उससे परमिशन लेनी पड़ेगी, तब जाके आप कॉपी कर सकते हो। अगर वो हाँ बोलेगा तो ठीक है, ना बोलेगा तो आप नहीं कर सकते कॉपी। समझ गए? तो कॉपीराइट क्या है? तो दोस्तों यहाँ पर जो भी बंदा यहाँ पर इनोवेशन कर रहा है उसको लीगल राइट देना, ठीक है, उसका जो यहाँ पे एक वर्क है, उसका जो इनोवेशन है, उसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाना, उसकी सुरक्षा करना। तो ये क्या करता है, जो भी लोगों के आइडियाज़ हैं, जो आइडियाज़ लोग यहाँ पर अपने लगाकर नई चीज़ बना रहे हैं, उसको यहाँ पर प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाना। तो कॉपीराइट का जो भी ओनर होता है दोस्तों, उसके पास में अधिकार होता है कि वो अब जिसने अपने सामान पे कॉपीराइट लिया है वो उस कॉपीराइट को अडॉप्ट, रिप्रोड्यूस कर सके, पब्लिश कर सके, ट्रांसलेट कर सके, उसमें कोई भी चेंजेस कर सके, वो उसके अधिकार है भाई, उसके ऊपर वो ऑलरेडी कॉपीराइट ले चुका है, लेकिन कोई दूसरा व्यक्ति यहाँ पर नहीं कर सकता। और मैं आपको बता दूँ ये कॉपीराइट एक्ट आया कब था? ये आया था 1957 में और ये लागू हुआ 1958 से, लेकिन इसके अंदर पिछले कुछ समय पर कुछ संशोधन हुए हैं, बदलाव भी हुआ है। स्पेशली यहाँ पे 2012 के अंदर में दोस्तों इस कॉपीराइट एक्ट के अंदर में एक बदलाव किया गया था, अमेंडमेंट किया गया था। अब कॉपीराइट एक्ट को ज़रा डिटेल से खोल के देखोगे तो इसके अंदर कुछ सेक्शंस दिए गए हैं अलग अलग। फॉर एग्जाम्पल इसका सेक्शन 2 अगर देखोगे तो सेक्शन 2 क्या बोलता है? सेक्शन 2 यहाँ पर यह बोलता है कि भाई यहाँ पर जो भी पर्सन का अलग अलग वर्क है, जिसने यहाँ पर एक नया वर्क क्रिएट किया है अपना दिमाग लगाकर, उन सब वर्क को यहाँ पे कवर किया गया है। जैसे कोई ड्रामेटिक वर्क हो गया है ना, या उसको कॉपीराइट प्रोटेक्शन देना फॉर एग्जाम्पल, मतलब जो भी यहाँ पर आपका जैसे एग्जाम्पल ऊपर मैं आपको दिए बहुत सारे। फिर ऐसी सेक्शन नंबर 13 देखने को मिलेगा, भाई किसी का लिटरेरी वर्क है, म्यूजिकल वर्क है, ड्रामेटिक वर्क है, सिनेमेटोग्राफी फिल्म्स है, साउंड रिकॉर्डिंग है, इन सबको कॉपीराइट प्रोटेक्शन देने की बात सेक्शन 13 में की गई है। सेक्शन 14 में भी दोस्तों यहाँ पर आप कह सकते हो एक्सक्लूसिव राइट्स मिल जाते हैं कॉपीराइट ओनर को, ठीक है। मतलब कि यहाँ पर जो कॉपीराइट ओनर है, जिसने यहाँ पे कॉपीराइट लिया है अपने सामान पर, उसकी इजाज़त के बिना कोई दूसरा व्यक्ति उसके उस इनोवेशन को कॉपी नहीं कर सकता, उसकी इजाज़त लेनी ज़रूरी है। वो कहेगा तो ठीक है, नहीं कहेगा तो नहीं ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया ये सेक्शन 14 के अंदर बोला गया है। तो ये सारे सेक्शंस हैं दोस्तों यहाँ पर कॉपीराइट के, जिसके अंदर ये अलग अलग इन्फॉर्मेशन शेयर की गई है। क्लियर हो गया, इसको भी PDF में प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर, very very important specially for the GS paper number 2 health. आपको पता होगा आज संडे है, संडे में क्या होता है, एडिटोरियल नहीं आते, लेकिन फ्रीक्वेंट आस्क क्वेश्चन पेज आता है। फ्रीक्वेंट आस्क क्वेश्चन पेज को आप यहाँ पर ये एडिटोरियल ही बोल सकते हो, प्लस साइंस एंड टेक का पेज आता है, तो साइंस एंड टेक पर भी कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स आए हैं, वो भी मैं आपके साथ में डिस्कस करूंगा। पहले तो हम यहाँ पर इस वाले एडिटोरियल को कवर करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे बात की जा रही है क्या भारत कहीं ना कहीं मीज़ल्स वैक्सीनेशन में पीछे रह गया है या इसमें लैग कर रहा है। तो यहाँ पे थोड़ा बहुत सिनेरियो इंडिया में कुछ ऐसा देखने को मिला। दोस्तों हुआ क्या है, जो ये मीज़ल्स लिखा हुआ है ना, मीज़ल्स एक बीमारी है जो कि खासकर बच्चों को बुरी तरह से अफेक्ट करती है। तो हाल ही में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की एक नई रिपोर्ट आई। उस रिपोर्ट में यह बोला गया कि साल 2022 में मीज़ल्स के जो केसेस हैं वो तेज़ी से इंक्रीज़ हुए हैं और जो दुनिया भर में मौतें हुई हैं बच्चों की मीज़ल्स की वजह से वो भी 2021 के कंपैरिजन में ज़्यादा हुई हैं 2022 में। और इंडिया में भी हमने दोस्तों यहाँ पर यह सिनेरियो देखने को मिला। तो इंडिया में भी दोस्तों कहीं ना कहीं बहुत सारी कंट्रीज़, मतलब कि आप कह सकते हो 10 देश ऐसे हैं दुनिया में जहाँ पर सबसे ज़्यादा मीज़ल्स के केसेस हैं, उसमें इंडिया भी प्रेजेंट है। इंडिया में यहाँ पे आप देख पाओगे 1.1 मिलियन इन्फेंट्स आपको देखने को मिल पाएंगे ऐसे हैं जिनको प्रॉपर वैक्सीनेशन का डोज नहीं मिला। ठीक है, भारत ने अलग अलग प्रोग्राम्स यहाँ पर स्टार्ट कर रखे हैं, अलग अलग प्रोग्राम्स हमारे चलाए जा रहे हैं। इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम हो गया है ना, जो कि अपने आप में सबसे बड़ा प्रोग्राम है, जहाँ पे हम जो नया बच्चा होता है, यानी कि जो बच्चा पैदा हुआ है, उन बच्चों को हम लोग यहाँ पर इस प्रकार का वैक्सीनेशन प्रोवाइड करवाते हैं। प्रेग्नेंट महिला को यहाँ पर ये वैक्सीन प्रोवाइड करवा रहे हैं। लेकिन दोस्तों कहीं ना कहीं आज के समय पर हम इन वैक्सीनेशन में थोड़ा सा पीछे रह गए हैं। पता है कई हज़ार बच्चे ऐसे हैं जिनको अब की बार वैक्सीनेशन नहीं मिल पाया है, मीज़ल्स का वैक्सीनेशन नहीं मिल पाया है। तो वही बोला जा रहा है कि भारत थोड़ा सा पीछे रह गया आपकी बार। कैसे, मैं आपको ये समझाता हूँ। रिपोर्ट के अंदर ये बोला गया है कि अगर आप देखोगे अब की बार 2022 में लगभग 2,63,63,270, ये जो नंबर दिया गया है 2,63,63,270 जो चिल्ड्रन हैं, ठीक है, कितने में से 2,63,84,580 में से। तो दोस्तों इतने में से जो इतने बच्चे हैं इनको तो वैक्सीनेशन दिया गया, कुछ बच्चे यहाँ पर रह गए, यानी कि अभी भी दोस्तों यहाँ पर 21,000 22,000 के आसपास इंडियन चिल्ड्रन ऐसे हैं जिनको अभी मीज़ल्स का वैक्सीनेशन नहीं मिल पाया है। तो वो मीज़ल्स का वैक्सीनेशन यहाँ पर देना उनके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। उनको अभी पहला शॉट भी नहीं लगा है ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। तो पहला शॉट यहाँ पर देना ज़रूरी है जिससे यहाँ पर वो मीज़ल्स से बच पाएंगे। समझ गए। अब कहाँ कहाँ पर कितने कितने केसेस हैं, कितने कितने रह गए हैं, जगह के नाम दिए गए हैं, वो जगह आपने यहाँ पर नहीं पता करनी है। ये मोटा मोटा जो एग्जाम्पल है ये आप याद रख सकते हो, बट इसकी भी इतनी ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि एग्जाम में ये भी नहीं पूछा जाएगा। ये तो आपका एक ज़रिया हो गया पढ़ने के लिए, आपको पता चल गया हाँ भाई मीज़ल्स की सिचुएशन क्या है भारत में। एग्जाम में कुछ पूछा गया तो डायरेक्टली आपसे मीज़ल्स के बारे में पूछा जाएगा, तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन ज़रूर से आपको पता होनी चाहिए। सबसे पहली चीज़ मीज़ल क्या है दोस्तों। मीज़ल यहाँ पर एक हाईली कॉन्टेगियस वायरल डिजीज़ है, बहुत तेज़ी से फैलने वाली बीमारी, और कह सकते हो एक कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा कारण बना हुआ है लोगों की मृत्यु का। इससे बहुत सारे बच्चों की दुनिया भर में डेथ हो रही है। भले यहाँ पर इसके लिए एक प्रॉपर वैक्सीन और सेफ वैक्सीन अवेलेबल है, फिर भी इससे मृत्यु हो रही है काफ़ी सारे बच्चों की, क्योंकि कुछ बच्चों को जो ये मीज़ल्स है वो सीवर वाला कैटेगरी वाला हो जाता है। सीवर कैटेगरी मतलब बहुत ही खतरनाक लेवल का जो मीज़ल है वो यहाँ पर हो जाता है।
अब ये कॉन्टेगियस बीमारी यानी कि आराम से फैल सकती है, तो फैल सकती है तो कैसे फैलती है, स्प्रेड होने के पीछे का रीज़न क्या है? दोस्तों ये बीमारी यहाँ पर जैसे मान लो एक छोटा बच्चा है, उसके ड्रॉपलेट से है ना, उसकी नोज़ या माउथ यानी कि उसका जो मुँह से यहाँ पर थूक गिर रहा है, है ना, तो इन सब चीज़ों की बेसिस पर यहाँ पे क्या होता है, ये बीमारी ट्रांसमिट हो सकती है। बाकी यहाँ पर इसके सिम्टम्स क्या है, लक्षण क्या है इसके, तो स्टार्टिंग के अगर आप सिम्टम्स देखोगे तो 10 से 12 दिन में दोस्तों यहाँ पर ये सिम्टम्स दिखाई देते हैं। यानी कि एक बार एक किसी को इन्फेक्शन हो गया तो 10 से 12 दिन लक्षण दिखाई देंगे, जिसमें बहुत तेज़ी से बुखार होगा, नाक बह रही होगी, आंखें बहुत लाल होंगी, आंखों से पानी गिर रहा होगा, प्लस बॉडी के ऊपर में लाल लाल कलर के अलग अलग जगह पर रैशेस हो गए होंगे। पूरे स्किन पर, पूरे खाल पर बच्चे की लाल लाल कलर के छत्ते ऊपर जाते हैं जगह जगह पर, जिसमें खुजली होनी स्टार्ट हो जाती है। गर्दन पर, पेट पर, मुंह पर, सब जगह पर दोस्तों यहाँ पर ये रेड कलर के रैशेस होने स्टार्ट हो जाते हैं। और मान लो यहाँ पर ये प्रॉब्लम और बढ़ती चली गई, बढ़ती चली गई, कॉम्प्लिकेशंस और सीरियस हो गए, तो इसमें यहाँ पर एक बच्चे को दिखना भी बंद हो सकता है, ये प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। उसका जो ब्रेन है, उसका जो दिमाग है, उसमें सूजन आ सकती है, डायरिया हो सकता है, बॉडी में पानी की कमी हो सकती है, डिहाइड्रेशन हो सकता है, प्लस रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस हो सकते हैं, जैसे निमोनिया वगैरह भी यहाँ पर हो सकता है। फिर आती है इसके वल्नरेबिलिटी की। तो दोस्तों यहाँ पर जो सीवर मीजल्स होता है, बहुत खतरनाक जो मीजल्स होता है, ये स्पेशली उन बच्चों में देखने को मिलता है जिनको प्रॉपर अच्छा न्यूट्रिशियस खाना नहीं मिल पा रहा है, जिनके बॉडी के अंदर में विटामिन ए की कमी है, या जिनका इम्यून सिस्टम बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर है अलग अलग बीमारियों की वजह से, उनमें सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करती है ये वाली बीमारी। सवाल यहाँ पर यह है कि इसको हम ठीक कैसे कर सकते हैं, इसका प्रिवेंशन क्या है। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहला प्रिवेंशन यही है कि मीज़ल्स की वैक्सीनेशन लगती है, जब बच्चा पैदा होता है तो वह वैक्सीनेशन लगवाना ज़रूरी है, ठीक है। तो यहाँ पर अलग कैंपेन्स चलाए जा रहे हैं उनको यहाँ पर ये वैक्सीनेशन प्रोवाइड करवाने के लिए। एक इंपॉर्टेंट रणनीति है जिससे हम यहाँ पर दुनिया भर में मीज़ल्स से होने वाली मृत्यु को कम कर सकते हैं। प्लस क्या क्या काम उठाए गए हैं, प्रिवेंटिव एफर्ट्स क्या हैं। तो दोस्तों ग्लोबल वैक्सीन एक्शन प्लान के तहत जो मीज़ल्स और रुबेला, ये दो बीमारियाँ, मैं आपको बता दूं आज के न्यूज़पेपर में रुबेला का भी एक आर्टिकल है, वो मैं आर्टिकल नहीं इस यहाँ पे इंक्लूड किया हूँ, बट यहाँ पे आपको रुबेला के बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन शेयर कर दूंगा, आपका काम हो जाएगा एग्जाम के लिए। तो मीज़ल्स और रुबेला दोनों को यहाँ पे टारगेट किया गया कि हमें दोनों की दोनों बीमारी यहाँ पे ख़त्म करनी है 2020 तक, ऐसा यहाँ पे टारगेट रखा गया था, बट वो टारगेट अभी तक अचीव नहीं हो पाया क्योंकि हमने उसका प्रॉपर इंप्लीमेंटेशन नहीं किया है। तो रुबेला क्या है दोस्तों? रुबेला को हम लोग जर्मन मीज़ल्स के नाम से भी जानते हैं, यानी कि ये भी एक मीज़ल्स की तरह ही है, बट यहाँ पर रुबेला जर्मन मीज़ल्स कहलाता है। रुबेला भी कॉन्टेगियस बीमारी है जो कि आराम से एक पर्सन से दूसरे पर्सन में फैल सकती है, ठीक है। एक ऐसा इन्फेक्शन जो कि ज़्यादातर बच्चों में और कभी कभी यंग एडल्ट्स में भी यहाँ पर होने लगता है। तो ज़्यादातर बच्चों को अफेक्ट करने वाली दोस्तों ये प्रॉब्लम्स हमको नज़र आती हैं। क्लियर हो गया, सब कुछ अच्छे से समझ में आया? आगे आते हैं। नाउ अगला आर्टिकल भी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्या बात की जा रही है, ये हमारा साइंस एंड टेक पर प्रेजेंट है। एंटार्क्टिका का जो ओजोन होल है दोस्तों वो एक्सपैंड हो रहा है और 2001 के कंपैरिजन में अभी वो छेद बहुत ज़्यादा बड़ा हो चुका है। जितना वो छेद बड़ा होता चले जाएगा उतना हमारी पृथ्वी के लिए खतरा बढ़ता चले जाएगा।
कहोगे क्या एग्जैक्टली है ये पूरा मामला? आपने ओजोन लेयर के बारे में सुना होगा। ओजोन लेयर यानी कि ऊपर आसमान में जो हमारा एटमॉस्फेयर है दोस्तों, एटमॉस्फेयर में कुछ ऊंचाई पर एक परत पाई जाती है ओजोन लेयर। ऐसे दिखती नहीं है, मतलब वो ओजोन लेयर बनी हुई है। वो ओजोन लेयर हमें सूर्य की जो डायरेक्ट अल्ट्रावायलेट रेज होती है ना, उससे बचाती है। सूर्य की अल्ट्रावायलेट रेज बहुत खतरनाक होती हैं, एक इंसान के ऊपर लगातार पड़ते रहे तो उससे कैंसर भी हो सकता है, इतनी खतरनाक होती हैं यूवी रेज। तो दोस्तों उससे बचाने के लिए एक पूरी परत बनी है ऊपर, एक पूरी कह सकते हो कि शीट है ओजोन होल की, ओजोन लेयर की। अब क्या है, उस शीट में कहीं कहीं पर छेद होते चले जा रहे हैं, ठीक है, कहीं कहीं पर छेद हो रहे हैं। एंटार्क्टिका के ऊपर बहुत बड़ा छेद हो रहा है दोस्तों, बहुत बड़ा गड्ढा हो चुका है उस शीट के अंदर में। और बोला जा रहा है कि यहाँ पे पिछले 4 सालों में वो गड्ढा बहुत ज़्यादा एक्सपैंड हो चुका है। अगर वो यहाँ पर गड्ढा, वो छेद बढ़ता चले जाएगा उस लेयर के अंदर में, तो क्या होगा, सूर्य की जो अल्ट्रावायलेट रेज हैं जो पहले रुक रही थी उस ओजोन लेयर से, वो रुकेंगी नहीं, वो डायरेक्टली नीचे पृथ्वी पर पड़ेंगी। तो जिस भी एरिया पे यहाँ पर यूवी रेज डायरेक्टली पड़ेंगी और किसी इंसान के ऊपर अगर वो डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में आती हैं तो दोस्तों उससे बहुत प्रॉब्लम्स क्रिएट होंगे, अलग अलग प्रकार की बीमारियाँ फैलना स्टार्ट होंगी, हमारे एनवायरनमेंट को भी ढेर सारे नुकसान होने स्टार्ट होंगे। उसको लेकर यहाँ पर ये पूरा आर्टिकल कवर किया गया है। तो क्या है ये ओजोन लेयर, कैसे रिड्यूस हुआ, इसके पीछे का मेन रीज़न क्या था, वो सब कुछ यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। हुआ क्या, सैटेलाइट के माध्यम से हमने मेजर किया और देखा कि भैया एंटार्क्टिका के ऊपर एक बहुत ही बड़ा छेद दिख रहा है हमको ओजोन लेयर के अंदर में। यूरोपियन स्पेस एजेंसी का यहाँ पर एक सैटेलाइट है, कॉपरनिकस Sentinel-5P satellite, इन्होंने यहाँ पर ये सारा का सारा डेटा हमको प्रेजेंट करके दिया है। वो साइज़ जो है दोस्तों इतना बड़ा हो चुका है कि जो ब्राज़ील है, ब्राज़ील नाम का जो एक देश है दोस्तों, उससे भी कई गुना ज़्यादा, उससे 3 गुना ज़्यादा बड़ा छेद हो चुका है, जो कि बिल्कुल भी सही नहीं है। अब पहला सवाल यहाँ पे हमारे दिमाग में यही आएगा कि ओजोन होती क्या है। तो वैसे तो मोटा मोटा मैंने आपको समझा दिया, पता चल गया होगा ओजोन क्या है। तो ओजोन बेसिकली यहाँ पर एक ऑक्सीजन मॉलिक्यूल है जिसको हम हर रोज़ यहाँ पर क्या करते हैं, इनहेल करते हैं। लेकिन यहाँ पर यह 2 ऑक्सीजन एटम से बनी हुई है, ठीक है, 2 ऑक्सीजन एटम से ये बनी हुई है। जो ओजोन है ये एक ऐसा मॉलिक्यूल है जिसमें ऑक्सीजन है, ये आपने ध्यान में रखना है। लेकिन यहाँ पर एक डिफरेंस होता है। अच्छा, मैंने ऊपर क्या बताया, मैंने ओजोन बता दिया था ऊपर? नहीं, ऊपर ओजोन की बात नहीं कर रहा था मैं। जब हम बात करते हैं नॉर्मली जो आप ऑक्सीजन इनहेल कर रहे हो, आप जो ऑक्सीजन ले रहे हो अपने बॉडी में, ब्रीथ कर रहे हो, वो O2 होता है, है ना, जिसमें 2 ऑक्सीजन एटम्स होते हैं। लेकिन जो ओजोन के अंदर ऑक्सीजन होता है दोस्तों, उसमें आप देखोगे तो 3 ऑक्सीजन एटम्स होते हैं। बस ये डिफरेंस है। जो आप ऑक्सीजन लेते हो वो O2 है, लेकिन जो ओजोन वाली है वो यहाँ पर O3 कहलाती है, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर में 3 एटम्स हैं, ठीक है। जो हमारे पृथ्वी पर, पृथ्वी के एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन पाई जाती है O2, ये 21% यहाँ पे ऑक्सीजन है जिसको हम ब्रीथ करते हैं, ठीक है, ये आपको पता होगा। लेकिन ओजोन वाली क्या है, वो O3 है जिसके अंदर 3 एटम्स होते हैं। प्लीज़ इसको ध्यान रखना। इसके प्रोडक्शन की अगर हम लोग बात करेंगे तो ओजोन मॉलिक्यूल्स कैसे बनते हैं। ओजोन मॉलिक्यूल्स क्रिएट होते हैं अल्ट्रावायलेट रेडिएशन के इंटरेक्शन करने की वजह से, यानी कि जो यूवी रेज होती हैं दोस्तों, जो हमारी सूर्य से यूवी रेज निकल रही हैं वो यहाँ पे O2 molecules के साथ में इंटरेक्ट करती हैं। तो जब वो यूवी रेज यहाँ पे हमारे ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स के साथ में मिलेंगी तो उससे क्या बनता है, ओजोन वाले मॉलिक्यूल्स बनते हैं। ठीक है, तो यूवी रेज अगर सन की ऑक्सीजन के साथ में मिलेंगी, कंबाइन होंगी, तो उससे ओजोन मॉलिक्यूल्स बनेंगे। अब बात यहाँ पर यह है ओजोन लेयर क्या होती है। अब दोस्तों यहाँ पे अल्ट्रावायलेट रेडिएशन अगर थोड़ी ज़्यादा इंटेंस है, क्योंकि ऊपर जाके आप देख पाओगे वो काफ़ी इंटेंस होती है, है ना। तो स्पेशली यहाँ पे आप एटमॉस्फेयर देखोगे तो कई सारी लेयर्स हैं, तो उसमें स्ट्रेटोस्फीयर जो आपको देखने को मिलता है, स्ट्रेटोस्फीयर में ज़्यादातर हमारा ओजोन प्रोड्यूस है, उसको हम ओजोन लेयर बोलते हैं। ठीक है, ओजोन लेयर कई सारे एरिया में यहाँ पर मतलब पूरी परत ऐसी यहाँ पर फैली हुई है जो कि हमको डायरेक्टली सूर्य की अल्ट्रावायलेट रेज से बचा रही है। ओजोन लेयर का इंपॉर्टेंस क्या है दोस्तों, तो ओजोन लेयर हमारे पृथ्वी पर एक जीवन के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इसके अंदर ये प्रॉपर्टी है कि वो ज़्यादातर जो सूर्य से निकलने वाली यूवी रेडिएशन है जो खतरनाक है उनको अपने अंदर ये एब्जॉर्ब कर लेती है। ठीक है, नहीं तो फिर अगर यूवी रेज डायरेक्टली लोगों पर पड़ती रहे तो इससे यहाँ पर कह सकते हो ज़्यादातर स्किन कैंसर्स हो जाते हैं। स्किन कैंसर के साथ साथ और कई सारी प्रकार की जो प्रॉब्लम्स है वो यहाँ पर होनी स्टार्ट हो जाती हैं। अब सवाल यहाँ पर यह है कि ओजोन प्रोड्यूस होता कैसे है। ठीक है दोस्तों, मैं आपको बता दूं जो ज़्यादातर ओजोन मतलब हमारी जो ओजोन लेयर होती है वो स्ट्रेटोस्फीयर में होती है। जैसे हमने एटमॉस्फेयर की बात करी है ना, एटमॉस्फेयर में कई सारे लेयर्स होती हैं, उसमें स्ट्रेटोस्फीयर भी एक लेयर होती है, वहाँ पे ओजोन लेयर प्रेजेंट होती है। और स्पेशली यहाँ पर ये प्रोड्यूस होती है हमारे ट्रॉपिकल ऑल्टीट्यूड्स पर। जो ऊंचाई है, ऊंचाई पर प्रोड्यूस होने के बाद में जो विंड होती है, हमारी हवा जो होती है, इसको वो पूरे पृथ्वी के ऊपर में फैला देती है उस ओजोन लेयर को। ओजोन लेयर ऐसा नहीं है कि यहाँ पर एक बार टूट जाती है तो बनती नहीं है, इसका फॉर्मेशन और ब्रेकडाउन दोनों होता रहता है। ये बनती भी रहती है, टूटती भी रहती है, दोनों काम दोस्तों होते रहते हैं। लेकिन आजकल क्या हो रहा है, इसका बनने का प्रोसेस धीरे हो चुका है और टूटने का प्रोसेस तेज़ हो चुका है, यानी कि छेद थोड़ा बढ़ते चले जा रहे हैं, उसकी भरपाई कम हो पा रही है। क्यों? क्योंकि हम पोल्यूशन बहुत ज़्यादा कर रहे हैं दोस्तों। ये एक सबसे मेजर प्रॉब्लम हमको नज़र आती है। अब बात यहाँ पर यह है कि ओजोन होल होता क्या है, तो ओजोन होल एक ऐसा रीजन होता है हमारी ओजोन लेयर में जहाँ पर ओजोन की जो परत है वो थोड़ी सी घट जाती है, कम हो जाती है। तो ओजोन होल बेसिकली कोई ऐसा छेद नहीं है जो आपको छेद दिखेगा, लेकिन वो एक ऐसा रीजन है जहाँ पर ओजोन थोड़ा सा कम हो चुका है। और उसके कम होने के पीछे का रीज़न क्या है, वो है पोल्यूशन, बहुत ही ज़्यादा प्रदूषण होना दोस्तों। तो ओजोन होल कैसे बनता है, कैसे डेवलप होता है? क्योंकि बहुत ज़्यादा पोल्यूशन, बहुत सारे प्रदूषण की वजह से कई सारे जो केमिकल्स हैं, ऐसे केमिकल स्पेशली क्लोरीन और ब्रोमीन जिसके अंदर प्रेजेंट हो, तो क्लोरीन और ब्रोमीन अगर प्रेजेंट है जिस केमिकल के अंदर में, वो हमारी ओजोन लेयर को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है। सबसे जो इंपॉर्टेंट केमिकल्स या प्राइमरी केमिकल्स आपको जो देखने को मिलते हैं जिससे ओजोन को सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचता है, तो उस केमिकल में आता है सबसे पहले क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ठीक है, जो आपके फ्रीजर वगैरह के अंदर भी इस्तेमाल होता है। फिर हैलोन्स आ गए, कार्बन टेट्राक्लोराइड आ गए, ये सबसे ज़्यादा खतरनाक है जिससे यहाँ पे ओजोन लेयर बहुत तेज़ी से डिप्लीट होती हुई नज़र आती है, समझ गए। और जो प्लस गैसियस प्लांट्स है बहुत सारे जिसमें क्लोरीन वगैरह प्रेजेंट है, है ना, वो यहाँ पर रिलीज़ होता है हमारे स्ट्रेटोस्फीयर में, उससे भी दोस्तों जो ओजोन है वो यहाँ पर डिप्लीट हो रहा है, कम होता हुआ चले जा रहा है। और ओजोन डिप्लीशन की वजह से क्या होगा, सीधी यूवी रेज यहाँ पर टकराएंगी हमारी पृथ्वी से, जैसे मैंने आपको बताया, और वो कहीं ना कहीं सारी चीज़ों को डैमेज करना स्टार्ट करेंगी। और फिर उसके बाद में अब क्या क्या स्टेप्स उठाए हैं हम लोगों ने, क्या क्या कदम उठाए हैं ओजोन लेयर को टैकल करने के लिए। तो दोस्तों सबसे बड़ा कदम उठाया गया 1987 में मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल को क्रिएट किया गया था ताकि ओजोन लेयर को बचाया जा सके। और ओजोन लेयर को हम कैसे बचाएंगे? जो हार्मफुल सब्सटेंसेस है, जो केमिकल्स हैं स्पेशली यहाँ पे, उसके प्रोडक्शन को बंद कर कर, क्योंकि ये केमिकल्स अगर बनते रहेंगे तो इनका यूज़ होता रहेगा और यूज़ होता रहेगा तो ऑब्वियस सी बात है दोस्तों यहाँ पर इससे जो हमारी ओजोन लेयर है वो डिप्लीट होती रहेगी। तो इसके प्रोडक्शन के ऊपर में कंट्रोल करना, जिससे यहाँ पर वो मार्केट में कम अवेलेबल हो, जिसका यूज़ कम हो, जिससे ओजोन लेयर को हम थोड़ा प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवा सकें। क्योंकि जैसे मैंने बोला ये बनता भी रहता है और घटता भी रहता है। तो यहाँ पर अभी जो इसके बनने का प्रोसेस है वो स्लो हो चुका है, लेकिन यहाँ पर इसके घटने का प्रोसेस थोड़ा सा ज़्यादा हो चुका है क्योंकि पोल्यूशन ज़्यादा हो रहा है। तो इस चक्कर में इसमें थोड़ी सी ज़्यादा परेशानी हमको नज़र आती है। फिर बाद में लोगों के दिमाग में एक क्वेश्चन और आता है कि भैया ये जो ओजोन लेयर है क्या ये क्लाइमेट चेंज से भी कम होता है? तो हाँ दोस्तों, मैं आपको बता दूं ये भी एक सही बात है। जो क्लाइमेट चेंज है, लगातार हमारा टेम्परेचर गर्म हो रहा है, जिससे हमारे क्लाइमेट में कई सारे प्रकार के इवेंट्स नज़र आते हैं। फॉर एग्जांपल कई बार ज्वालामुखी फट जाता है, ज्वालामुखी से भी बहुत सारी, जब वो फटता है ना तो बहुत सारी गैसेस रिलीज़ होती हैं, ठीक है। तो जो बहुत सारी गैसेस रिलीज़ होती हैं वो हमारे एटमॉस्फेयर तक ऊपर तक पहुंचती हैं और ऊपर तक पहुंचने के बाद में हमारे ओजोन लेयर को डिप्लीट करना स्टार्ट कर देती हैं, ठीक है। तो ये बेसिक चीज़ें हैं जो कि आपके एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल क्या है ये मैंने आपको इसके बारे में बता दिया, प्लस ओजोन लेयर के बारे में ये सारी इन्फॉर्मेशन, एंटार्क्टिका के बारे में क्या एग्जैक्टली चल रहा है, ओजोन लेयर डिप्लीट होने के पीछे का मेन रीज़न क्या है, हर एक एस्पेक्ट यहाँ पे हमने डिस्कस किए हैं। आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगले आर्टिकल को देखोगे दोस्तों तो यहाँ पर बात की जा रही है इसराइल और हमास वॉर के बारे में। अब इसराइल हमास का वॉर जो है हमने कई बार डिस्कस कर चुके हैं, आपको याद होगा, है ना, पिछले कुछ समय पर काफ़ी चर्चा में है। ये भी हमारा फ्रीक्वेंट आस्क क्वेश्चन पेज पर आर्टिकल प्रेजेंट है। यहाँ पे बताया यह जा रहा है इस आर्टिकल में कि इंडिया कहाँ पे स्टैंड करता है। देखो इंडिया का कहीं ना कहीं हमने अभी पिछले कुछ समय पर एक न्यूट्रल स्टांस देखा है। लगता है यहाँ पर आपको कि जो भारत है, मतलब कई सारे लोग यहाँ पर समझते हैं डायरेक्टली जो इंडियन गवर्नमेंट है वो सीधा यहाँ पर इसराइल को सपोर्ट करती है, भारत इसराइल को सपोर्ट करता है इस वॉर में। बट जिस तरीके से इंडिया के थ्रू स्टेप्स उठाए गए, इंडिया को क्लोजली देखा जा रहा है, वहाँ पे देखोगे तो इंडिया ने दोनों को ही सपोर्ट किया है, एक ह्यूमैनिटी की तरफ हाथ बढ़ाया है, ठीक है। ऐसा यहाँ पर इस आर्टिकल में बताया जा रहा है, जिस आर्टिकल को सुहासिनी हैदर प्लस कलोल बटर्जी साहब ने लिखा है, ठीक है। तो यहाँ पे समझते हैं कि एग्जैक्टली क्या है पूरा का पूरा मैटर। तो दोस्तों इंडिया की पोजीशन क्या है इस पूरे के पूरे वॉर में, आपको पता होगा 7 अक्टूबर, कब? 7 अक्टूबर को यहाँ पे हमास ने इसराइल के ऊपर में रॉकेट बरसाए और यहाँ पर यह हमला किया, जिसके बाद में इसराइल ने भी यहाँ पे लगातार हमास के ऊपर में ढेर सारे रॉकेट बरसाए। और इन रॉकेट बरसाने के चक्कर में दोस्तों इसराइल के अंदर लगभग 1200 लोगों की जान जा चुकी है, जिसमें बहुत सारे बच्चे भी हैं प्लस यहाँ पर बहुत सारे एडल्ट्स भी हैं। लेकिन हमास में सिचुएशन थोड़ा और घातक हो गया। यहाँ पे 13,000 से ज़्यादा लोगों की जान जा चुकी है, जिसमें बच्चे बूढ़े सभी लोग यहाँ पर इंक्लूडेड हैं, ठीक है। अब क्या हुआ, जब ये वॉर हुआ था तो यहाँ पे गवर्नमेंट ने क्या किया, लगातार इस टेररिज्म को यहाँ पे कंडेम किया। इस टेररिज्म, ये जो आतंकवाद दिखाया गया था हमास की साइड से, इस आतंकवाद की निंदा की थी इंडियन गवर्नमेंट ने स्टार्टिंग में, ठीक है। और स्ट्रॉन्गेस्ट लैंग्वेज का यहाँ पर यूज़ किया कि भाई यहाँ पर इस अटैक में जो आतंकवाद अटैक हुआ है 7 अक्टूबर को सबसे पहली बार हमास ने हमला किया है, तो इस अटैक में यहाँ पे इंडिया इसराइल के साथ में खड़ा हुआ है। तो दोस्तों इस प्रकार का स्टेटमेंट दिया गया था, क्योंकि उस समय तक सिनेरियो कुछ ऐसा नहीं था कि हाँ भाई इसराइल इतने बम बरसा देगा कि यहाँ पे हम गाज़ा पट्टी बचेगा ही नहीं, गाज़ा पट्टी आधा ख़त्म हो जाएगा, ये यहाँ पे कोई आइडिया नहीं था। ये शुरुआती तौर पर बात हुई। तो दोस्तों यहाँ पे सरकार ने इसराइल का स्टार्टिंग में सपोर्ट दिखाया, बट हुआ क्या, इसराइल ने यहाँ से बॉम्बार्डिंग स्टार्ट की। जब इसराइल ने बॉम्बार्डिंग स्टार्ट की तो गाज़ा पट्टी आधा ख़त्म हो गया। अब जो अलग अलग सरकारें हैं, यूएस, ऑस्ट्रेलिया, ये जो गवर्नमेंट है दोस्तों, इन सब ने यहाँ पे एक रोक लगाने की बात की, भाई अभी बॉम्बार्डिंग को थोड़े समय के लिए रोक दो, अरे मानवता के लिए यहाँ पर थोड़ा सा इसके ऊपर पॉज लगा दो, ऐसा यहाँ पे लोगों ने कहा। लेकिन किसी ने भी दोस्तों सीज़ फायर की तरफ हाथ नहीं उठाया कि भाई पूरी तरह से मामला रोक दिया जाए, थमा दिया जाए, गोली बाड़ियाँ पूरी बंद करवा दी जाए, ऐसा यहाँ पर किसी ने यहाँ पे कोई ऐसा मुद्दा नहीं रखा। लेकिन इंडिया यहाँ पर ऐसा देश था जिन्होंने टू स्टेट सोल्यूशन को यहाँ पे सपोर्ट किया कि भाई यहाँ पर पैलेस्टीन और इसराइल को दोनों को बैठाकर बातचीत करवाई जा सकती है, ठीक है, दोनों को बैठाकर यहाँ पर एक कॉम्प्रोमाइज़ करवाया जा सकता है। प्रॉब्लम पता है क्या है, अगर यहाँ पर पैलेस्टीन ये सोच के चलता है कि इसराइल को मिटा दिया जाएगा, ख़त्म कर दिया जाएगा, तो ऐसा भी नहीं होने वाला है, क्योंकि इसराइल अपने आप में बहुत ज़्यादा आगे निकल चुका है, ठीक है। इसराइल के पास में बहुत हाईएस्ट टेक्नोलॉजीज़ हैं, इवन यहाँ पर कई सारी डेवलप्ड कंट्रीज़ इस लेवल पर नहीं है जिस लेवल पर इसराइल है, ठीक है। दूसरी चीज़ यहाँ पे, अगर यहाँ पर इसराइल समझता है कि यहाँ पे पैलेस्टीन या फिर जो गाज़ा पट्टी से हमास को ख़त्म कर देगा, तो हमास भी ख़त्म नहीं होगा। अगर हमास को ख़त्म कर भी दिया तो हमास की आइडियोलॉजी तो वो रहेगी ना कि भाई यहाँ पर इसराइल को हटाना, वो आइडियोलॉजी यहाँ पर एज it is चलती रहने वाली है। तो दोस्तों यहाँ पर एक दूसरे को इस मामले में ऐसे एक दूसरे से भिड़ने से अच्छा, क्योंकि इस भिड़त में जो इनोसेंट पीपल हैं, बच्चे हैं छोटे छोटे, बुजुर्ग हैं, जो नॉर्मल पीपल हैं दोस्तों, उनकी जान जा रही है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर यही चीज़ है कि उसको हमें थोड़ा सा सही करना होगा, हमें नॉर्मल पीपलों का थोड़ा ध्यान रखना होगा, इनोसेंट लोगों की जान ना जाए, इस चीज़ का यहाँ पर ध्यान में रखना होगा, स्पेशली ह्यूमैनिटेरियन के लिए। और इसी चीज़ के ऊपर भारत ने फोकस किया। इवन यहाँ पर इंडिया ने पैलेस्टीन में ये सब कुछ देखने के बाद में 70 टन के आसपास सपोर्ट दिया, 70 टन्स के आसपास ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस दिया, जिसमें 16.5 टन्स के आसपास मेडिसिन हमने प्रोवाइड करवाई। मेडिसिन के साथ साथ मेडिकल सप्लाईज गई हैं, ये सब इजिप्ट भेजी गई थी, इजिप्ट से सीधा गाज़ा में एंट्री, क्योंकि इजिप्ट के पास बॉर्डर है ना गाज़ा का, तो इजिप्ट से सीधा एंट्री की गई है गाज़ा के अंदर में, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर ये आपको देखने को मिल जाएगा, इस तरीके से इंडिया का ये सपोर्ट देखने को मिला। और यहाँ पे अगर हम देखें तो इंडिया इसराइल हमास के वॉर में वेस्टर्न के साथ में एग्जैक्टली साथ में खड़ा हुआ है या ग्लोबल साउथ के साथ में, तो इंडिया ने ग्लोबल साउथ को सपोर्ट किया है अगर आप देखोगे तो, क्योंकि अगर आप देखोगे तो इंडिया वेस्टर्न कंट्री से थोड़ा दूर रहा है, फॉर एग्जाम्पल यूके हो गया, स्विट्ज़रलैंड हो गया, जर्मनी हो गया, ये जो कंट्रीज़ है क्या कर रही हैं, ये हमास को सीधा सीधा एक आतंकवादी संगठन बोल चुकी हैं। इंडिया ने क्या अभी तक हमास को एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन घोषित किया है? नहीं किया है। राइटर ये बोलती हैं। राइटर का कहना यह है कि अभी भारत ने हमास को टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन नहीं माना है। दूसरी चीज़ अगर आप देखोगे तो यूके, स्विट्ज़रलैंड और जर्मनी जैसी जो ये कंट्रीज़ हैं वो क्या कर रही हैं, हमास को बैन करने के ऊपर मांग कर रही हैं। लेकिन क्या इंडिया ने यहाँ पर कोई ऐसी बात की है? नहीं की है। तो दोस्तों यहाँ पर ये एग्जैक्टली पूरा का पूरा मेंशन किया गया है। हालांकि भारत के जो रिलेशंस इसराइल के साथ में वो भी बहुत मजबूत हैं, लेकिन भारत के संबंध पैलेस्टीन के साथ में भी दोस्तों आपको देखने को मिल जाते हैं। और इंडिया को ज़रूरत भी है कि हम यहाँ पर एक न्यूट्रल स्टांस लेकर चलें जहाँ पर चीज़ों को मेंटेन करना है, क्योंकि देखो ये जियोपॉलिटिक्स है, हर एक देश का अपना अपना इंटरेस्ट है दोस्तों। अगर कोई वॉर में कूद भी रहा है तो हर एक व्यक्ति अपने इंटरेस्ट की वजह से यहाँ पर कूद रहा है, अपने अपने इंटरेस्ट, अपना अपना हित यहाँ पर देख रहा है। तो इंडिया को भी देखना चाहिए। अब भारत यहाँ पर अगर पैलेस्टीन को कंडेम करता है तो इससे नुकसान भी है। अब राइटर बोलता है क्या नुकसान है कि भाई इससे यहाँ पर कई सारी अरब कंट्रीज़ के साथ में या फिर कह सकते हो ईरान के साथ में रिलेशंस हमारे थोड़े से कमज़ोर हो जाएंगे। हमारे लिए ईरान भी इंपॉर्टेंट है और इसराइल भी इंपॉर्टेंट है, और दूसरी तरफ ईरान और इसराइल दोनों आपस में दुश्मन हैं। ठीक है, इस समय ईरान भी धीरे धीरे वॉर में कूद रहा है, ईरान भी धीरे धीरे यहाँ करके यहाँ पर इसराइल के ऊपर अटैक पहुँचा रहा है दोस्तों, अटैक कर रहा है। तो भारत के जो रिलेशंस है ईरान और इसराइल दोनों के साथ में ज़रूरी हैं, तो हमें दोनों को ही मेंटेन करना होगा, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। जैसे हमने अमेरिका और रशिया के साथ में मेंटेन किए, भाई अमेरिका भी हमारा दोस्त है और रशिया भी हमारा दोस्त है, दोनों की इक्वल इंपॉर्टेंस है हमारे साथ में। लेकिन यहाँ पर अमेरिका और रशिया को आपस में अगर आज के समय पर देखोगे तो दोनों एक कट्टर दुश्मनी के तौर पर खड़े हुए हैं। रशिया को किस तरीके से बैन किया हुआ है, पूरी तरह से बैन लगाया हुआ है। तो यहाँ पर ज़रूरत है, इंडिया को यहाँ पर ज़रूरत है कि किसी भी चीज़ के ऊपर में एकदम से खड़ा ना हो जाना। अभी जो हम लेकर चल रहे हैं, जो हमारी पॉलिसीज़ है, स्पेशली फॉरेन पॉलिसीज़, ये बेस्ट कैटेगरी में चल रही है और ऐसे यहाँ पर हमको लेकर चलना पड़ेगा अगर हमें यहाँ पर एक न्यूट्रल स्टांस मेंटेन करना है तो। ठीक है, तो दोस्तों ये एग्जैक्टली यहाँ पर मेंशन किया है राइटर ने। I hope आपको यहाँ पे बढ़िया से क्लैरिटी मिल चुकी है कि एग्जैक्टली भारत यहाँ पर इसराइल और हमास के डिस्प्यूट्स को लेकर कहाँ पर स्टैंड करता है। क्लियर हो गया, मज़ा आया, बहुत कुछ आपको जानने को मिला होगा। चलिए आते हैं हम लोग अपने प्रीलिम्स वाले क्वेश्चन की तरफ। तो आज का हमारा प्रीलिम्स का क्वेश्चन क्या था? क्वेश्चन ये था कि जो एलिसा है, that is यहाँ पर evolve laser interferometer space antenna, तो ये एलिसा प्रोजेक्ट जो है इसको बनाया गया था। इसका मेन पर्पस क्या था? तो इसका मेन पर्पस था ग्रेविटेशनल वेव्स को डिटेक्ट करना। तो to detect the gravitational waves, इसलिए यहाँ पर दोस्तों एलिसा प्रोजेक्ट को यहाँ पर तैयार किया गया। क्लियर हो गया ना? इसके साथ मैं करता हूँ हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए बाय बाय। क्योंकि आज संडे है तो संडे में कोई मेंस का क्वेश्चन नहीं है, आपको पता होगा संडे में कोई मेंस का क्वेश्चन आपको नहीं दिया जाता है। बाकी संडे में आप यहाँ पे एंजॉय करो और डिस्कशन हमारा छोटा ही है क्योंकि यहाँ पे एडिटोरियल वगैरह नहीं आए। ठीक है, तो मिलता है आपसे अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।